कोरोना का कोहराम अर्थवेवस्ता पर देखना शुरू हो गया है। इन आकड़ों से साफ होता है कि कोरोना ने फरवरी महीने में और द्योग्य उत्पादन को बुरी तरह से प्रभावित किया है। गिरने का मतलब होता है कि उत्योगों ने पहले से कम माल तयार किया है। इसका असर बाजार में बिक्री पर भी पढ़ता है। दूसरी सेवाई भी से ब्रभावित होती हैं जिन में माल डुलाई, इंशॉरिंस, गोदाम, वित्रन जैसी तमाम सेवाई शामिल है। उत्योगी गुतपादन के बाद रिटेल महंगाई के आंकडे भी चिंता बढ़ाने वाले हैं। मार्च में रिटेल महंगाई दर बढ़कर 5.52% हो गई, जो फरवरी में 5.03% थी। खाने पीने की चीजे महंगे होने से रिटेल महंगाई में इजाफा देखने को मिला है। मार्च में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में भी तेजी देखी गई थी, इसका असर भी रिटेल महंगाई के आंकडों पर देखा गया है। हाला कि अच्छी बात ये है कि महंगाई दर अभी भी RBI के लक्षे के मताबिक है।